TVS Motor अपनी सबसे स्टाइलिश scooter Ntorq 125 के नए XT वेरिएंट को जल्द ही लॉन्च कर सकती है। कंपनी ने हाल ही में Ntorq 125 XT का टीजर जारी किया है। नई TVS Ntorq 125 के इस वेरिएंट में अपडेटेड इंस्ट्रूमेंट कंसोल के साथ नए ग्राफिक्स और बॉडी पेंट दिए जा सकते हैं। नया मॉडल ब्लूटूथ और कनेक्टेड फीचर्स से भी लैस हो सकता है। इसके अलावा scooter के अन्य सभी उपकरणों और फीचर्स के मौजूदा मॉडल के समान रहने की उम्मीद है। Ntorq 125 XT इस रेंज का टॉप मॉडल हो सकता है, जिसकी कीमत करीब नब्बे शून्य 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 रुपये एक्स शोरूम हो सकती है। वर्तमान में कंपनी Ntorq 125 को चार variants standard, race edition, super squad edition और रेस एक्सपी में बेच रही है। Ntorq 125 कीमत सतहत्तर हजार एक सौ छह रुपये ड्रम से शुरू होकर नवासी दो सौ ग्यारह रुपये रेस एक्सपी तक जाती है। सभी कीमतें एक्स शोरूम दिल्ली के आधार पर लागू हैं। नए मॉडल को इसी साल लॉन्च किया जा सकता है। Ntorq 125 के नए वेरिएंट में मौजूदा वेरिएंट के 124.8 CC single cylinder air cooled engine का इस्तेमाल किया जाएगा। यह इंजन 9.25 bhp की अधिकतम पावर और 10.5 एनएम का पीक टॉर्क जनरेट करता है। scooter की टॉप स्पीड पंचानवे किलोमीटर प्रति घंटा है और यह केवल 9 सेकंड में शून्य से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पकड़ सकती है। Ntorq 125 TVS की सबसे स्टाइलिश scooter है। इस scooter के सामने एप्रन पर full LED headlight, handle bar cowl पर turn indicator, split grab rail, चौड़ी सीट और रियर में एलईडी टेल लाइट मिलती है। TVS Ntorq 125 पूरी तरह से डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के साथ आती है, जिसमें बिल्ट इन लैप टाइमर के साथ सभी आवश्यक जानकारियां मिलती हैं। इसमें स्मार्ट कनेक्ट सूट भी मिलता है, जो राइडर को अपने स्मार्टफोन को scooter के जोड़ने की अनुमति देता है। इसके डिस्प्ले पर मिस्ड कॉल अलर्ट, मैसेज और टर्न बाय टर्न नेविगेशन जैसे फीचर्स मिलते हैं। यह unit last parked location assist, ride statistics, lap timer और वॉयस असिस्ट जैसे विवरण भी प्रदान करती है, जो 15 वॉयस कमांड को समझती है। scooter में engine kill switch, pass by switch और हाई स्पीड अलर्ट भी मिलता है। TVS Ntorq 125 में 22 लीटर का बूट स्पेस मिलता है, वहीं इसमें 155 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया गया है। यह scooter वजन के मामले में 125 सीसी सेगमेंट में थोड़ी अधिक भारी है। इसका कर्ब 118 किलोग्राम है। भारतीय बाजार में TVS Ntorq 125 का मुकाबला सुजुकी अवनीस 125।
Yamaha RayZR, Honda Grazia 125 और अप्रीलिया एसएक्सआर 125 से है। मार्च 2022 में TVS Motor ने 4.8 प्रतिशत की गिरावट के साथ कुल दो लाख बानवे हज़ार नौ सौ अठारह यूनिट दोपहिया वाहनों की बिक्री ही है, जबकि बीते साल इसी महीने कंपनी ने तीन शून्य सात तीन सौ सत्तानवे यूनिट दोपहिया वाहनों की बिक्री की थी। निर्यात की बात करें तो बीते महीने कंपनी ने भारत से एक लाख नौ हज़ार सात सौ चौबीस यूनिट वाहनों का निर्यात किया, जबकि बीते साल इसी महीने कंपनी ने एक लाख उन्नीस हज़ार तीन सौ बयासी यूनिट्स वाहनों का निर्यात किया था। कंपनी के निर्यात में आठ दशमलव चार प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई है।